दोस्तों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Gurujiofficial और इस वीडियो में हम बात करेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती में अतिथि विद्वानों को भी शामिल कर लिया गया है। अब उनको आयु के आधार पर अपात्र नहीं माना जाएगा। पूरी क्या खबर है, आइए देख लेते हैं। सरकारी कॉलेज और यूनिवर्सिटी में बतौर अतिथि विद्वान पढ़ाने वाले आवेदक भी असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा में शामिल हो जाएंगे। उन्हें केवल एक बार आयु सीमा के आधार पर अपात्र नहीं माना जाएगा। इसके साथ ही परीक्षा की आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। आवेदन की अंतिम तारीख बढ़ाकर चौदह फरवरी कर दी गई है। तो पूरी खबर यह है कि जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती चल रही है, इसके जो पद कितने हैं, पद मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार नौ सौ अड़सठ पदों के लिए पिछले साल बारह दिसंबर को विज्ञापन निकाला था और आवेदन की प्रक्रिया एक जनवरी से शुरू करने की बात लिखी थी, लेकिन तीन जनवरी तक भी आवेदन की लिंक नहीं खुलने से जो अभ्यर्थी हैं वो आवेदन जमा नहीं कर पा रहे थे। तब पीएससी ने लिंक नहीं खोलने के पीछे कारण बताया था कि न्यायालयीन आदेशों की रोशनी में नियमों में संशोधन किया जाएगा, यानी नियमों में संशोधन का हवाला दिया था। तो नियमों में संशोधन हो चुका है। चौदह फरवरी तक जमा होंगे फॉर्म। असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा को लेकर सुप्रीम कोर्ट के आदेश के तहत अतिथि विद्वानों को आयु सीमा में छूट से जुड़ा संशोधन शामिल किया गया है। इसके साथ ही आवेदन प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। आवेदन अब चौदह फरवरी तक जमा हो सकेंगे। ये पवन कुमार शर्मा सचिव पीएससी इन्होंने कहा है। तो अब बहुत अच्छी खबर है सभी अतिथि विद्वानों के लिए, आप अब शामिल हो सकेंगे। आयु का आपको कोई अब दिक्कत नहीं है आयु से जुड़ी हुई। तो आप तैयारी कीजिए अपनी असिस्टेंट प्रोफेसर की। तो इस वीडियो में हमने बात की असिस्टेंट प्रोफेसर जो हैं उस भर्ती के बारे में। भर्ती चालू हो गई, आप सीधे आवेदन कर सकते हैं एमपीपीएससी की वेबसाइट पर जाकर या एमपी ऑनलाइन के माध्यम से। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।